जरा सोचो तुम्हारी अपनी बड़ी बेहने तुम्हें जिंदगी भर किसी लड़की से बात ही न करने दें। कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में। कहानी की शुरवात होती है जैकसन नाम की एक 6 साल के लड़के से जो अपनी क्लास की एक लड़की से प्यार करता था। एक दिन वो शादी का सर्टिफिकेट लेकर उसके पास पहुँच गया और उससे साइन करने को कहने लगा। जब उस लड़की ने इंकार कर दिया तो जैकसन ने उसे उसकी पत्नी बनने के लिए दो मुवी टिकेट्स की घूस दी। लड़की ने साइन तो कर दिये लेकिन मुवी देखने किसी और लड़के के साथ चली गई। इतना गंदा दोखा, 6 साल की लड़कीयां भी चलाक हो रही हैं। अपनी तीर अंदाजी के दम पर जैकसन से काम करवाया करती थी। तीसरी बहन हेवन एक हैकर थी जो किसी भी कम्प्यूटर को आसानी से हैक कर लेती। उसने जैकसन के स्कूल के सिक्यार्टी सिस्टम को हैक कर रखा था ताकि वो अपने भाई पर नजर रख सके। उससे बड़ी बहन थी मेलेडी जो जैकसन के ही स्कूल में एक टीचर थी। उनकी सबसे बड़ी बहन है सारा। वो सबसे गुसेल थी और पूरा परिवार उससे डर कर रहता था। उनके माबाब काफी पहले ही अलग हो गए थे और तब से सभी बहने मिलकर एक दूसरे का खयाल रखने लगी। एक दिन जैकसन अपनी बहनों के पीछा करने से तंग आ गया। उसके दोस्त ने उसे एक ऐसा सूट बना कर दिया जिससे वो आसानी से छिप सके। गलती से जैकसन लड़कियों के लौकर में फस गया लेकिन एक नई लड़की मैंग ने उसे पकड़ लिया और प्रिंसिपल के पास ले गई। मुसीबत में पढ़ने से जैकसन को कोई दिक्कत नहीं थी बस उसकी बेहनों को पता न चल जाए। शाम को घर लोटते हुए उसे डर लगा रहा कि कहीं स्कूल वालों ने ये बात उसकी बेहन को ना बता दियो। लेकिन जब घर पर किसी ने उसे कुछ नहीं कहा तो उसने चैन की सांस ली। डिनर के समय अचानक मैलेडी ने उससे पूछा मुन्ना तुम लड़कियों की लौकर में क्या ढून रहे थे बेटा। तभी सब की नजर बड़ी बेहन सारा पर गई जो गुस्से से लाल हो चुकी थी। इसके बाद सारी बेहने जैकसन को जमीन पर घसीटते हुए ले गई और उसे उल्टा लटका दिया। इसके बाद सिलसिला शुरू हुआ पूछ ताज का क्या कर रहा था लड़कियों की लौकर में हराम खोर। असल में उन्होंने जैकसन को किसी भी लड़की से आँख तक मिलाने से मना किया था ताकि कोई फिर से उसका दिल न तोड़ सके। नहीं घर बसने देंगी अपने लौंडे का। उसकी बहनों के हिसाब से ये सबसे बढ़िया तरीका था। ना तो वो किसी लड़की से मिलेगा और ना उसका दिल तूटेगा। लेकिन उस दिन जैकसन ने पहली बार उल्टा जवाब देकर कहा। अखिरकार सेरा ने शान्त होकर कहा कि अगर जैकसन ऐसी लड़की ढून ले जिसमें उसकी सभी बहनों की काबिलियत हो तो वो उसे गल्फरेंट बना सकता है और उन्हें कोई एतराज नहीं होगा। जैकसन उसे गल्फरेंट बनाने को राजी हो गया लेकिन उसे तो लड़कियों से बात करनी ही नहीं आती थी। फिर उसका दोस्त कबुतर बनकर गया और मेंग के पास जाकर जैकसन की तारीफों के पुल बानने लगा। उसने कहा कि जैकसन की बहने उस पर अत्याचार करती हैं जिससे वो विचारब बहुत परिशान है। तुम ही उसे बचा सकती हो मेंग। ये सुनकर मेंग को उस पर तरस आ गया। मेंग उससे बात करने गई लेकिन उसी वक्त किसी ने अफवा फैला दी कि एक जंगली भालू ने बच्चों पर हमला कर दिया है। जैक्सन हीरो बनकर सबको बचाने लगा लेकिन बाद में पता चला कि ये तो नकली भालू था। नकली भालू ने उसे सीडियों से धक्का दे दिया और वो सीधा हॉस्पिटल में ही उठा। जब उसकी आँख खुली तो मेंग उसके साथ थी। हाला कि भालू वाला आइडिया काम्याब नहीं हुआ लेकिन मेंग फिर भी उसकी दोस्त बनने को राजी हो गई। तभी वहाँ जैक्सन की दो बहने आ गई और अपना खयाल ना रखने पर उसे डाटने लगी। ये देखकर मेंग को गुस्सा आ गया और उसने उन्हें रुकने को कहा। उसकी बहने हैरान हो गई जब मेंग ने कहा कि वो जैक्सन की गर्ल्फरेंड है। ये सुनते ही जैक्सन तो खुशी से पागल हो गया। अच्छा? ऐसा कब हुआ था? फिर घर जाकर उसकी बहनों ने पूछा क्या सच में उसकी कोई गर्ल्फरेंड है। हमाये जैक्सन भाईया ने स्माइल पास की लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। रंगबाज लोग हैं ऐसे छोटे सवालों का जवाब नहीं देते। लेकिन जब सारा ने उससे पूछा तो उसे मेंग के बारे में बताना ही पड़ा। बहनों ने उसे एक बार फिर से उल्टा लटका दिया क्योंकि उन्हें उस पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। साले बहुत फॉर्वर्ड हो रहा है। एक दिन में गल्फेंड बना ली। जैक्सन ने भी अपनी बहनों को समझाया के समझो बहनों ये पहली नजर का प्यार है। हम दोनों की आँखे मिली आँखों में आँखों ने बात की और बस प्यार हो गया। लेकिन उसकी इन बकवास बातों पर किसी ने विश्वास नहीं किया। फिर उन्होंने एक बार मेंग को परखने का फैसला किया कि वो उनके भाई के लायक भी है या नहीं। अगले दिन वॉयलेट, लिली और मेलीडी स्कूल में ऐसे पहुँची जैसे आज ही जंग लड़के जाएंगी। जब जैकसन और मेंग साथ थे तो वॉयलेट ने मेंग पर एक तीर चला दिया लेकिन जैकसन ने सही समय पर तीर रोक लिया और मेंग उन पर गुस्से में चिलाने लगी। जब वॉयलेट की तरकीब काम नहीं आई तो लिली ने जिम्मा उठाया। उसमें स्कूल के एक से एक सुन्दर चमकदाज चैरे वाले लॉंडो को पैसे दिये। सब सोच रहे थे कि ये धमाका आखिर हुआ कैसे। और तब ही हम देखते हैं कि केमिस्ट्री लाब में एक लड़का और पॉंप्स बना रहा था। उसके इरादे किसी को नहीं पता लेकिन उसी ने मेंग को वॉयलेट से बचाया था। बाद में जैकसन और मेंग चक पर बैलेट ने बताया कि वो काम पूरा नहीं कर पाई। अब हैवन ने मेंग को सबक सिखाने की जिम्मेदारी अपने सर ले ली। उसने स्कूल के सीसी टीवी से मेंग की अलग-अलग वीडियोज उठाई और नहीं जोड़कर ऐसे पेश किया जैसे मेंग बेहत खराब इंसान लेकिन इससे पहले वो उन्हें इंटरनेट पर डाल पाती लाइट चली गई। हमने देखा कि वही केमिस्ट्री लाब वाला लड़का उनके घर के बाहर था। उसी ने लाइट बंद करके मेंग को फिर से बचाया लेकिन अभी भी उसकी असलियत कोई नहीं जानता। घर मे तीनों बेहने अब अपने से बड़ी बेहन मेलेडी के पास गई। अब मेंग से चुटकारा पाने की जिम्मेदारी उस पर थी। अगले दिन उसने मेंग को खेल के लिए चुनौती थी। पहले उन्होंने पलक न जपकाने का मुकाबला किया और फिर मचली पकड़ने का। दोनों में जीत मेलेडी की हुई। अब वाइनल राउंड होने ही वाला था कि सबसे बड़ी बेहन सेरा वहां आ गई। उसने मेंग को हैमर थ्रो की चुनौती दी। इसमें उन्हें लोहे की भारी भरकम गेंद को दूर तक फैकना होगा। अपनी अदभुच शक्तियों से सेरा ने बॉल को हवा में ही घुमा दिया। फिर उसने एक और गेंद उठाई लेकिन उसमें से एक चावी निकल गई। असल में ये एक बॉम था जो किसी भी वक्त फट सकता है। मेंग ने ये देख लिया और उसने तुरंट सेरा से बॉल छीन ली। जब धमाका हुआ तो सेरा को एसास हो गया कि मेंग ने उसकी जान बचाई है। अब वो मेंग को पसंद करने लगी और बाकी बहनों को भी उस पर पूरा भरूसा हो गया। ये देखकर जैक्सन भाईया भी खुशी से जूमने लगे। इसके बाद जैक्सन और मेंग एक साथ काफी वक्त गुजा सुभा उन्होंने पहली बार एक दूसरे को गले लगाया लेकिन पूरा वक्त कोई था जो उन पर नजर रखे हुए था। ये कोई और नहीं वही केमिस्ट्री लाब वाला लड़का था। उन्हें साथ देखकर उसका खून खौल उठा। अगले दिन स्कूल में जब लिली एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं। वो वहां से चली गई और जैक्सन उसके पीछे गया। लेकिन मैंग ने उससे कोई बात नहीं की। जैक्सन को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। असल में मैंग सोचने लगी थी कि जब से वो जैक्सन की जिंदगी में आई थी तब से उसकी और उसकी बेहनों की जिंदगी में मुश्किलें बढ़ गई हैं। शायद वो जैक्सन के लिए ठीक नहीं इसलिए वो उससे दूर रहने लगी। जैक्सन ने उससे बात करने की काफी कोशिश की लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। एक रात बाहर तेज बारिश हो रह रही थी। जैक्सन ने उसे गले लगा कर कहा कि तुम पहले जैसी हो जाओ ना क्या प्रॉब्लम है। लेकिन मैंग ने उससे धक्का दे दिया। पता चला कि वो स्कूल छोड़ कर जा रही है। उसने जैक्सन से कहा कि जब तक वो यहां से चली नहीं जाती तब तक उससे द उसने मौका देखकर जैक्सन को किड्नाप कर लिया। उस रात स्कूल में एक पार्टी थी। हर कोई मजे कर रहा था लेकिन महेंगा के लिए उदास बैठी थी। जैक्सन की बहने भी परिशान थी क्योंकि जैक्सन कल से गायब था। उन्होंने उसे ढूंडने की बहुत कोश की। पता चला कि उसका फोन आसपास ही है। तब ही अचानक मास्क लगा कर एक आदमी स्टेज पर आया। उसने जैक्सन को किड्नाप करके एक रॉकेट से बान दिया था। जब सबने पूछा कि वो जैक्सन से इतनी नफरत क्यों करता है। तो उसने बताया कि कोई उसकी त अदला लेना चाहता है क्योंकि उसने मैंग को उससे चीन लिया था। उसने गुस्से में रॉकेट का बटन दबा दिया। जैक्सन की बहनों मैंग और उसके दोस्तों ने रॉकेट को पकड़ने की पूरी कोशिश की लेकिन वो कुछ ही पलों के लिए रुक पाया। उड़ जैक्सन ने सब के सामने मैंग के लिए अपने प्यार का इजहार किया। आखिरकार रॉकिट आसमान में उड़ गया और जैक्सन धमाके के साथ मर गया। इसके बाद हम देखते हैं कि मैंग एक कबर पर पहुँची। जैसे ही उसने फूल चड़ाए तभी जैक्सन वहां में वो बच गया था और बस उसका हाथ तूटा। ये कब रसल में मैंग की मा की थी। इसके बाद जैक्सन की बहने आ गई और फिर से पहले की तरहां उसे तंग करने लगी। तो तुम अपने भाई बहन से कितना प्यार करते हो। कमेंट्स में इस बारे में एक लाइन तो बनती है।